प्रफिल पवन्थ जैसे कि मैं पिछले वीडियो में भी कह चुका हूँ कि मैं कोशिश करूँगा कि मैं आप लोगों कि प्रॉब्लम सॉल्व कर सकूँ कि तो आज हम बात करेंगे कि आप सेलफ स्टडी से कैसे तयारी कर सकते हैं बैंक की चली करूब्लम करें कि अपकर नुटीन कि वह दिन बर में बहुत लोग कहते हैं कि अठार अठार शचाना बैठके पड़ो कौई चोबिस गन्ते कोई कोई तो यह भी कहते हैं कि सोई मत खाना कम खाओ कि नींद कम आए ऐसा कुछ नहीं है सोना भी बहुत ज़रूरी है एक 8 गंटे के नींद और खाना टाइम से हर चीज ज़रूरी है अगर आपका शरीर नहीं रहेगा तो आप किसी भी कॉम्पेटेशन के तैयार या फिर को पढ़ने की ज़रूरत नहीं है बहुत लोग कोचींग में आप जाओगे तो बहुत लोग आपोगा है 16 गंटे में पढ़ तो कुछ होगा ही नहीं कि कोई चांस ही नहीं है अगर 17 गंटे आप नहीं पढ़ रहे हो तो उस क्लास से निकल जाओ बस आपको यह करना है कि आप जो कर रहे हैं उसको रेगुलर करना है एक दिन छोड़ना नहीं है एक दिन करना है जो आपका रूटीन बनाया है आपने उसको रेगुलर करना है तो शुरुआत करते हैं कि आप शुरू कहां से करें सबसे पहले आप आपने कौल करяет आपको जिस चीजर में दिक्कत आ रही है मैं घुड़ारे करें तो उसके जो स्वादय से ट्लेयर कर इंद्धreck का ऐसके विकरं करें तुसक्त कर रहे सिद्यों में संट्ध करना ब्रकरोप करें तो अब ज्यादा लोगो करने पर आप कोई भी एक बुक फॉलो करें या तो आरे सगरवाल या फिर कोई मैगजीन या तो फिर कोई ऑनलाइन बुक या फिर कोई ऑनलाइन पैकेजेज आते हैं वो फॉलो करें कॉंसेप्स क्लीयर करें या फिर अपने खुद की टैंथ या ट्वल लाजये अघुक या फिर क्लास 5 लेकर आ तक के पास किताबें तो उससे आप पड़ सकते हैं कि मैथमेटिक्स में हमेशा पूनी सब किताबों में से आप वेसिक वेशन आते हैं और रिजनिंग की जहां तक बात है तो रिजनिंग के लिए आपको एक पब्लिशर की बुक लिनी होगी या फिर आप कुछ से रिजनिंग करना चाहते हैं तो ऑन-लाइन रही है अगर आप मेहनत नहीं करोंगे तो फिर स्टेडिय कोई काम ही नहीं है उसके बाद इसके बाद आता है इंग्लिश सवाल जहां तक इंग्लिश के सवाल है आप विद मैं एक्स्पीरियंस में यह बता रहा हूं आप नॉबल्स पढ़ सकते हैं और रूज एडिटोरि अगर टाइमस अफिंडया नहीं पढ़ रहे हो तो दा हिंदू पढ़ने की पढ़ आप उसके लैंग्वज इतना हाड होता है कि आप उसको समझी नहीं पाऊंगे तो शुरू करना टाइमस अफिंडया से तीन-चार मैने टामस अफिंडया पढ़ना जब आपको लगे की मै समझ रहा हूं शब्दों को समझ रहा हूं तो अब आप टाइमस अफिंडया पढ़ने हैं हिंदुद्दा हिंदू पढ़ना सॉरू और रेगुलर कम से कम 10 या 15 वोकाप्स आपको याद करने पढ़ेंगे अगर आप 10 या 15 वोकाप्स नहीं याद करोगे तो आप जो रिजन इंग्लिश में पैसेजस में क्वेश्चंस आते हैं वो कपस के वो नहीं करपा हुए है कि आप अगर ये सोच रहों कि सेल्फ स्टडी साब कर सेक्स मुंस में आपके और सभी कॉंपेटिशन क्लियर हो जाएगा तो ये सरा सर जुठ बात है किसी भी कोल भी कॉंपेटिशन स से सिक्स मंस में क्लियर नहीं होना हां अगर आप बहुत इक्स्ट्रावड़नेरी बच्चे हो तो आप यह हो सकता है अगर आप से से जर्व पर कुछ से अधार ना बढ़ेगा आपको पढ़ना खुद से पढ़ेगा तो इसे चीजहां पर आपको समझ में तो हूँ हो लेकि थालगा तो तो इसलिगो-चे endured आपको समझ्य में लग जाएंगे कि मैं शुरू कहां से करूं मैं करूं कैसे उसके बाद अगले शे में में आपका रिजल्ट आपको साम्य होगा इन सब चीजों को करने के बाद सबसे जरूरी है मौक टेस्ट लगाने मौक टेस्ट के लिए आप किसी भी ऑनलाइन वेबसाइट जैसे बांकर अड़ा और और कोई वेबसाइट अड़ा 24-7 इन सब बहुत सारे कोचिंग इंसिटूशन अपना खुद का एक यूजर इडी पा मौक लगा सकते हैं या फिर आप और नाइन परिजिस भी कर सकते हैं यह ज्यादा परच ना मुश्ट से अगर आप छे महनें पढ़ रहा है तो छे महनें में कम से कम так 180 days होते हैं 180 days 180 days के 180 days आप अंव कम से कम लगाव मौकक टेस्ट एक लेख़एक लगाते हैं येSp 2010 लगाते हो तो आपको पता चलिए कि आप फस हुआ और जहां फस रहें उसको फिर से क्लियर करो फिर मॉप्टेस लगा आध्या दूर आप पढ़े के मॉप्टेस नहीं लगा रहे हो तो कम से कम उसको दो खंटे बैठ करो कि कहां कहां गलतिया हुई है और उन गलतियों को सही करनी कोशिश करो तो ये था मेरा वीडियो, अप कैसे करें, कॉंपटिशन कैसे क्लियर करें और लास्टी अगर मैं ये बात करना चाहूँगा, आपका अगर प्री क्लियर हो गया है तो आप मेंज के तियारी कैसे करें ये अगले वीडियो में बताऊंगा धन्यवां